आज हम लोग तुम छू सकते नभ के तारे कविता का प्रश्न का उत्तर समझेंगे। कविता की प्रथम चार पंक्तियों का अर्थ लिखिए। उत्तर, हिमालय खड़ा होकर बता रहा है कि आंधी पानी से नहीं डरो, तुम अविचल होकर हर संकट और तूफानों में खड़े रहो। हम सब कुछ कैसे पा सकते हैं? उत्तर, अपने प्रण से नहीं डिगने पर हम सब कुछ पा सकते हैं। जग में सफलता किसे मिलती है? जो लाख मुसीबत आने पर भी अपने पथ पर खड़ा रहता है, उसे जग में सफलता मिलती है। तीन, कविता की वे पंक्तियाँ लिखिए जिनका अर्थ निम्नलिखित हो। क, यदि तुम अपने दृढ़ निश्चय से न गिरो तो तुम्हारी सभी इच्छित वस्तुएँ प्राप्त हो सकती है। तुम भी जीवन में बहुत ऊंचाइयों तक जाकर असंभव कार्य को भी संभव बना सकते हो। उत्तर, डिगो न अपने प्रण से तुम सब कुछ पा सकते प्यारे, तुम भी ऊँचे उठ सकते हो, छू सकते नभ के तारे। जो लाख मुसीबत आने पर भी अपने पथ पर अचल रहता है, वही संसार में सफलता प्राप्त करता है। ऐसे व्यक्ति का जीवन भी धन है और मरण भी। अचल रहा जो अपने पथ पर लाख मुसीबत आने में मिली सफलता जग में उसको जीने में मर जाने में। निम्नलिखित शब्दों को वाक्यों में प्रयोग कीजिए। अचल, हमें अपने पथ पर अचल रहना चाहिए। पथ, यह पथ चौड़ा है। नभ, नभ में तारे चमक रहे हैं। सफलता, परिश्रम करने पर सफलता मिलती है।